हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल exam dekho में। आज हम बात करेंगे RPSC EO RO के एक्सपेक्टेड कट ऑफ के बारे में। देखिए, आपको एक बात बता देता हूँ पहले ही कि ये ना कोई कट ऑफ है ना एक्सपेक्टेड कट ऑफ है, क्योंकि एग्ज़ाम हुआ नहीं है तो एग्ज़ाम होने से पहले ना तो कट ऑफ होती है ना एक्सपेक्टेड कट ऑफ होती है। तो ये वीडियो क्यों बनाई है मैंने? ये वीडियो इसलिए बनाई है ताकि आपको इतने नंबर तो लाने होंगे ताकि आप एक पोस्ट ले सको। तो कहना मतलब यह है, इतने नंबर लाओ कि एक पोस्ट मिल जाए, इतने कम नंबर भी मत लाओ कि आप पास होते हुए फेल हो जाओ। तो यही पर्पज़ है वीडियो बनाने का। तो आइए आगे बढ़ते हैं वीडियो में। वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाले रिजल्ट पर आप यही वीडियो देखकर पता चल जाए कि मैंने बिल्कुल सही बताया था। तो देखिए, जो आपकी RPSC EO RO का जो एग्ज़ाम है वो आपको चौदह तारीख को होने वाला है। तो इसमें दो पार्ट हैं, अस्सी नंबर का और चालीस नंबर का बी पार्ट, ठीक है। और वन थर्ड इसमें आपको नेगेटिव दी गई है। और कई यूट्यूब चैनल ने, बड़े बड़े चैनल ने बताया है कि ऐसे ऐसे क्वेश्चन आएंगे, दस क्वेश्चन उसमें से आएंगे, बीस उसमें से आएंगे, तीस उसमें से आएंगे। ऐसा कुछ ही नहीं है। उन्होंने बिल्कुल बिल्कुल ही गलत बताया है। वो पता नहीं कौन सी दुनिया में रहते हैं, कौन सी क्या है पता नहीं। मैं आपको बता देता हूँ किस क्वेश्चन किस तरह से आएंगे। बाद में बात करते हैं कट ऑफ की। तो देखिए, जो आपका चालीस नंबर का बी पार्ट है, इसकी बात करता हूँ। तो इसमें आपके तीन पार्ट में डिवाइड कीजिए इसको। तीन पार्ट हैं आपके चालीस बी पार्ट में, आपके तीन पार्ट हैं, आपने गौर किया होगा तो। अब कौन कौन से पार्ट हैं? पहला तो है धारा तीन से लेकर तीन सौ सत्ताईस में जो धारा है, एक पार्ट वो है। दूसरा पार्ट वो है जिसमें क्रय अनुबंध है, मतलब नाइनटीन सेवेंटी फोर वाले नियम है, वो नियम है, वो सेकंड पार्ट है उसका। और थर्ड पार्ट है आपका योजनाओं से। तो तीन पार्ट में डिवाइड है आपका बी पार्ट भी। तो आपका क्वेश्चन इस तरह से आएंगे, जो आपकी धारा है ना तीन से लेकर तीन सौ सत्ताईस तक, उसमें से बीस क्वेश्चन बनेंगे धाराओं में से। और आपकी जो योजना, उसके बाद जो क्रय अनुबंध वाले नाइनटीन सेवेंटी फोर वाले नियम है ना, उसमें से आपके दस क्वेश्चन बनेंगे। और जो आपकी जो योजना है ना, उसमें से आपके दस क्वेश्चन उसमें से बनेंगे। तो इस तरह से डिवाइड है आपका बी पार्ट भी। और जिन्होंने बी पार्ट में इस तरह से दिमाग लगा कर पढ़ा है, योजना ख़त्म कर दी, फिर अन्य क्रय अनुबंध वाले नाइनटीन सेवेंटी फोर वाले नियम ख़त्म कर दिए, ज़्यादा छोटे पार्ट है वो, उसमें कंफर्म हो गया। और उसके बाद नियम को पढ़ रहा है तो तो अच्छा है, नहीं तो कोई नियम ही नियम पढ़ रहा है तो वो बीस नंबर में से दस नंबर लाएगा, कोई मतलब नहीं हुआ मेहनत का। तो इस तरह से चालीस नंबर में ये डिवाइड है। और बात करते हैं बी पार्ट में किस तरह से होगा। कई ने बताया, लेकिन देखना इस तरह से किसी ने नहीं बताया। और एग्जाम जब पेपर हाथ में आएगा ना, तो यही पैटर्न मिलेगा आपको कि जैसे कोई आयोग नहीं आपको पेपर पेपर बता दिया है कि किस तरह से पेपर आएगा। इस तरह से समझ लीजिए आप। बात करते हैं बी पार्ट की। <clears throat> बी पार्ट में फिजी सॉरी पॉलिटिकल है, ज्योग्राफी है और हिस्ट्री है। तो देखिए, और करंट भी है। तो इसमें से आपका 22 क्वेश्चन आएंगे आपके हिस्ट्री के, 22 क्वेश्चन आएंगे आपके पॉलिटिकल के, और 22 क्वेश्चन आएंगे वो भूगोल से मतलब ज्योग्राफी से, और 14 क्वेश्चन आएंगे आपके करंट से। इस तरह से आपका बनेगा पेपर बी पार्ट ए पार्ट का। 22 क्वेश्चन पॉलिटिकल के, 22 क्वेश्चन हिस्ट्री के, 22 क्वेश्चन ज्योग्राफी के एंड बाईस चौदह क्वेश्चन आपके करंट से, और आपके हो जाते हैं 80 नंबर। इस तरह से डिवाइड है। अब कई तो हिस्ट्री हिस्ट्री पढ़ रहे हैं, पॉलिटिकल भूल गए, नंबर तो उतने आने हैं, जो सरल है उसको पढ़ो ना पहले, जो कठिन है उसको छोड़ दो, डिफ़िकल्ट है उसको छोड़ दो, उसको लेट बाद में पढ़ लेना, कम पढ़ लेना, नंबर के बराबर है। आप 10 किलोमीटर भाग रहे हो तो भी आपको एक लड्डू मिल रहा है, 1 किलोमीटर भाग रहे हो तो भी एक लड्डू मिल रहा है, तो 1 किलोमीटर भागेगा ना आदमी एक लड्डू लेने के लिए, मिल तो एक ही लड्डू रहा है। तो उसी तरह से चलो अब छोड़ो इसको। अब बात करते हैं कट ऑफ की, कट ऑफ कितना जाने वाला है। और ये जो मैंने बताया ना पैटर्न, ये अभी तक किसी भी यूट्यूब पे देख लेना, ऐसा किसी ने नहीं बताया होगा, और इस तरह से ही आएगा पेपर। तो बात करते हैं आपका कट ऑफ कितना जाएगा। तो बी पार्ट में अच्छे से अच्छा धुरंधर तीस तैंतीस क्वेश्चन करेगा, और बी पार्ट में देखना कोई क्वेश्चन पॉलिटिकल में 15, ज्योग्राफी में 15, हिस्ट्री में 15 और करंट में 10 क्वेश्चन ही कर पाएगा। सही बता रहा हूँ। तो आपका इस तरह से क्वेश्चन होते हैं, और इसमें से नेगेटिव है आपकी 1/3। इतने क्वेश्चन आपने करे हैं जो मैंने बताए हैं, उसमें से 1/3 की नेगेटिव है। तो इसमें आपके बी पार्ट में कम से कम 30 क्वेश्चन मान लीजिए सही हो जाते हैं कट पिट के, और इसमें आपके जो 55 क्वेश्चन है इसमें से 50 ही क्वेश्चन रह जाएंगे आपके कट पिट के, 50 से भी कम भी चल जाएंगे क्या पता, लेकिन 50 मान लेते हैं। तो इस तरह से आपकी जो कट ऑफ रहने वाली है या आपको नंबर लाने हैं, इतने पे आपको पोस्ट मिलने वाली है, वो 50 क्वेश्चन आपका फर्स्ट पार्ट, 30 क्वेश्चन आपका सेकंड पार्ट, और बराबर हो जाते हैं 80 नंबर। इससे ज़्यादा आपकी कट ऑफ नहीं जाने वाली। 80 नंबर जनरल वालों की है, ये भी बता देता हूँ। इतने नंबर पे आपका सिलेक्शन हो जाएगा और एक पोस्ट आपको ज़रूर मिलेगी। अगर आरपीएससी की कट ऑफ अगर है ना 120 में से 100 नंबर जाने लगी, 95 जाने लगी, तो आरपीएससी को कोई मतलब नहीं है और ना आज तक का रिकॉर्ड है। कोई सा भी कट ऑफ देख लीजिए, आरपीएससी की साइट पर साफ साफ है, कभी कट ऑफ नहीं गया इतना, पिछली बार भी नहीं गया था, अभी भी नहीं जाएगा, इस बार थोड़ा डिफिकल्ट है मामला। तो 80 नंबर जिसके आ रहे हैं वो एक पोस्ट लेने के लिए दावेदार ठोक रहा है। तो यह है आपकी कट ऑफ। और इसके बाद बात करते हैं S C, S T, O B C वालों की, तो उनके कम कर दीजिए अपने हिसाब से। ये तो अभी कट ऑफ नहीं है, ये बताया मैंने, इतना 80 नंबर तो लानी है। एस सी का होता है वो भी लाएगा, जनरल का तो भी लाओ। अगर आपकी अच्छी क्वालिटी है, अच्छी है, तो 95, 95, 100 या 120 में से 120 नंबर ला सकते हो। तो यह है आपकी कट ऑफ इतनी जाएगी। Thank you so much video देखने के लिए। लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर दीजिए। Thank you, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में।